उज्जेन शहर के नगरपाली का निगम की सीमा शेतर में आने वारे सभी मोहलों के अंदर शाम ढलते ही मच्छरों की भरमार देखी जा सकती है इस कदर मच्छरे की आप बाहर खड़े रहे ही नहीं सकते हैं और वा घर के बाहर कुछ समय भी सुकुन से खड़े नहीं रह सकते हैं गंबिर महामारी कॉरोना वाइरस के दोरान जहां इस समय उज्जेन जिले के अंदर हजारों की संख्या में पुलिस कर्मी, अधिकारी, कर्मचारी खुद रात को ड्यूटी कर रहे हैं और इन सब को भी परिशान होता हुआ देखा जा सकता है रात में जहां यह अधिकारी कर्मचारी जब ड्यूटी का निर्वाहन कर रहे हैं वही मच्छर इनको काट कर बिमार और परिशान कर रहे हैं नगरपाली का निगम के अधिकारियों को चाहिए कि शहर के अंदर दवाई का छिड़गाओ कराएं ताकि इन मच्छरों का अंत हो और लोगों को परिशानी से निजात मिल सके उज्जेन से विरेंदर शर्मा की रिपोर्ट लाप करें जिटने भी प्रमुक चोराई हैं प्रमुक रात के समय जो चेथर हैं जहां पर उज्जेन जिले की अगर बात करें तो इसकदर हालाद बिगडे हुए हैं इसकदर इस्तिति खराब है कि जिसको बताया नहीं है सकता है रात को आप किसी भी चोराय पर जाएं या किसी महले में जाएं बारा बज़े के बाद में इस कदर मच्छा रहते हैं कि ना तो आम आदमी पांच मिनट के लिए ख़ड़ा रह पाता है और ना ही जो ड्यूटी कर रहे हैं पुलिस कर्मी या जो भी सास की वाग में ड्यूटी कर रहे हैं कोराना महामारी के दोरान जिनकी ड्यूटी लगी हुई है वह मैं बता रहा हूँ आपको कि किस तरीके से रात निकालते होंगे किस तरीके से ड्यूटी का निर्वाहन करते होंगे ये तो भगवान जाने और उनकी अंतरात्मा जाने क्योंकि इसकदर शेहर में मच्छर पनप रहे हैं जहां देखें अगर तो कंभीर महामारी कोराना वाइरस का असर दिखाई दे रहा है नगरपाली का निगम के लापरवा अधिकारियों को ना तो यह सब परेशानी दिखाई दे रही है और ना उज्जे नगरपाली का निगम के अधिकारी इस और कोई संग्यान ले रहे हैं अधिकारियों से मैं यही कहना चाहता हूँ माननी अधिकारी नगरणियम आयुक्तम होता है आप रात को साड़े गारा बजे बारा बजे सास की ऑफिस में से निकल कर एक पल के लिए सेहर के किसी महले में किसी जगा पांच मिनिट साथ मिनिट या दस मिनिट खड़े हो कर देखिए आपको पूरी इस्तिती धर्यातल के मालूम पड़ जाएगी लोगों की बहुत इस्तिती खराब है छिड़काव करवाईए आपका नाव को बिरेंदी शर्मा हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हमारा चैनल SW24 न्यूज हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगें डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें